हेलो एवरीवन, अस्सलाम वालेकुम, welcome to mom's cooking channel. कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। वीडियो को शुरू करने से पहले आप सबसे रिक्वेस्ट है, प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। तो आज हम बनाने वाले हैं pav bhaji, जो Mumbai की बहुत ही ज़्यादा फेमस स्ट्रीट फूड है। बिना टाइम वेस्ट किए चलिए बनाना स्टार्ट करेंगे सिंपल और इजी मेथड से। इंग्रेडिएंट्स में यहाँ पर मैं ले रही हूँ दो बड़े साइज़ के आलू, जिसको बारीक कट कर लिया है, दो मीडियम साइज़ के प्याज बारीक कटी हुई, आधा कप गाजर, मटर एक कप बारीक कटी हुई कोतमीर, आधा कप शलजम, एक कप शिमला मिर्च, अदरक लहसुन का पेस्ट, धनिया पाउडर दो चम्मच, कश्मीरी लाल मिर्च, नमक, pav bhaji मसाला एक कप, बारीक कटे हुए टमाटर, फूड कलर लेंगे, बटर एक चम्मच, ज़ीरा एक चम्मच, कसूरी मेथी, नींबू और ऑयल। चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले यहाँ पर मैं कुकर ले रही हूँ, इसमें मैं दो बड़े चम्मच ऑयल ऐड करूँगी। ऑयल जैसे ही गर्म होता है इसमें मैं एक चम्मच ज़ीरा ऐड करूँगी। थोड़ा सा फ्राई होने के बाद इसमें मैं टमाटर ऐड कर रही हूँ, गाजर ऐड करेंगे, शलजम और मटर यानी कि बटाने। सब चीज़ों को अच्छे से भून लेंगे दो मिनट तक। अब मैं इसमें नमक और pav bhaji मसाला ऐड करूँगी एक चम्मच। सब चीज़ों को अच्छे से मिक्स करेंगे। सारी चीज़ें अच्छे से मिक्स हो चुकी है तो अब मैं इसमें पानी ऐड करूँगी डेढ़ गिलास। अब यहाँ पर मैं आलू डालना भूल गई थी तो अब मैं आलू ऐड कर रही हूँ। अब कुकर का लिड लगाएंगे और सारे सब्जियाँ गलने तक इसे पकाएंगे। ये देखिए सारे वेजिटेबल्स अच्छे से गल चुके हैं। अब इसको साइड में रखेंगे। यहाँ पर मैं पैन ले रही हूँ, इसमें ऑयल ऐड करेंगे दो बड़े चम्मच और दो चम्मच बटर भी ऐड करेंगे। ये देखिए बटर अच्छे से मेल्ट हो चुका है तो अब मैं इसमें प्याज और शिमला मिर्च बारीक कटी हुई ऐड करेंगे और दो मिनट तक इसे अच्छे से भूनेंगे, फ्राई करेंगे ताकि थोड़ा सा कलर चेंज हो जाए उसका। इसके बाद मैं इसमें अदरक लहसुन का पेस्ट, धनिया पाउडर, कश्मीरी लाल मिर्च और नमक ऐड करूँगी। वो क्लिप मेरे से डिलीट हो चुका है। अब यहाँ पर मैं दो चम्मच pav bhaji मसाला ऐड कर रही हूँ। सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स करेंगे। अब यहाँ पर मैं थोड़ा सा पानी ऐड कर रही हूँ ताकि मसाले ना जले।
ये देखिए, सारे मसाले अच्छे से पक चुके हैं और ऑयल भी रिलीज़ हो चुका है। अब हम इसमें गले हुए यानी कि वेजिटेबल्स जो हमने बॉईल किए थे कुकर में, वो ऐड कर रही हूँ मैं। अच्छे से मिक्स करेंगे। अब थोड़ी सी कसूरी मेथी को क्रश करते हुए ऐड करेंगे और साथ ही में कटी हुई कोतमीर ये भी ऐड कर लेंगे और मिक्स करेंगे अच्छे से। अब मैं इसमें थोड़ा सा फूड कलर ऐड कर रही हूँ ताकि कलर अच्छा आए। आप चाहें तो अवॉइड कर सकते हैं, टोटली ऑप्शनल है। मिक्स करेंगे अच्छे से। सारी चीज़ें हमने ऐड कर ली है। अब लास्ट में यहाँ पर मैं मैशर की मदद से सब चीज़ों को अच्छे से मैश कर रही हूँ। लास्ट में यहाँ पर मैं हाफ़ नींबू का रस ऐड कर रही हूँ। अगर आपको ग्रेवी थिक लग रही है तो आप इसमें पानी ऐड कर सकते हैं इस पॉइंट पर। नींबू का रस ऐड करने के बाद मैं फ्लेम को ऑफ़ कर दूँगी और हमारी भाजी अब बिल्कुल रेडी है। अब पाव को सेकने के लिए यहाँ पर मैं एक पैन ले रही हूँ, इसमें बटर ऐड करेंगे। बटर जैसे ही मेल्ट होता है इसमें मैं बारीक कटा हुआ धनिया यानी कि कोतमीर ऐड कर रही हूँ। इसके बाद यहाँ पर मैं पाव ऐड कर रही हूँ। इसे एक साइड से पहले सेकेंगे अच्छे से। ये मैं मुंबई स्ट्रीट स्टाइल जैसा बना रही हूँ। वहाँ पर ऐसे ही पाव को बटर में अच्छे से सेका जाता है, ऐसे ही बेचते हैं। अब हम पाव को टर्न कर लेंगे और दूसरी साइड से भी अच्छे से सेकेंगे। अब यहाँ पर जो हमने बनाया था भाजी, वो हम थोड़ी सी ऐड कर कर इसे हम पाव के साथ मिक्स करेंगे, भूनेंगे ताकि ये अच्छा सा फ्लेवर आ जाए स्ट्रीट स्टाइल जैसा। अब ये बिल्कुल रेडी है, मैं सर्व कर कर डिश आउट कर कर बताऊंगी आपको। ये देखिए बनकर तैयार है मुंबई स्टाइल में pav bhaji. वीडियो कैसी लगी प्लीज़ कमेंट कर कर बताना। अगर वीडियो पसंद आई तो लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें मेरे चैनल को, Mom's Cooking Channel. मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़। Please don't forget to subscribe my channel. Take care.